Rei Higuchi सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल रेसलिंग के ओलंपिक्स चैंपियन। Higuchi ने पेरिस दो हज़ार चौबीस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता। उन्होंने अमेरिका के स्पेंसर रिचर्ड ली को चार दो से मात दी। गोल्ड मेडल जीतने के बाद उन्होंने भारतीय पहलवान Vinesh Phogat के साथ संवेदना जताते हुए अपना सपोर्ट ऑफर किया। बता दें कि Higuchi भी एक बार ज्यादा वजन के चलते डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं। टोक्यो ओलंपिक्स क्वालिफायर्स के दौरान पचास ग्राम ज्यादा वजन के चलते उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था। अब पेरिस में गोल्ड मेडल जीतने के बाद Higuchi ने विनेश के लिए सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट किया। एक्स पर पोस्ट कर Higuchi ने विनेश से रिटायरमेंट वापस लेने की अपील भी की। Higuchi ने एक्स पर लिखा, मैं तुम्हारा दर्द सबसे बेहतर समझ सकता हूँ। सेम पचास ग्राम। आसपास की आवाजों की चिंता ना करो, जीवन आगे बढ़ता है। झटकों से उबर कर आगे आना सबसे खूबसूरत चीज है। अच्छे से आराम करो। Higuchi ने ये पोस्ट विनेश की रिटायरमेंट पोस्ट को कोट करते हुए लिखी। विनेश ने आठ अगस्त की सुबह एक पोस्ट में लिखा था, माँ, कुश्ती मेरे से जीत गई, मैं हार गई। माफ करना, आपका सपना, मेरी हिम्मत सब टूट चुके, इससे ज्यादा ताकत नहीं रही अब। अलविदा कुश्ती, दो हज़ार एक से दो हज़ार चौबीस, आप सबकी हमेशा ऋणी रहूंगी, माफी। इससे पहले विनेश को डिस्क्वालीफाई करने के फैसले पर भारतीय फैंस खूब गुस्सा हुए थे। लेजेंडरी क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर समेत तमाम लोगों ने इस फैसले की आलोचना की। कई लोगों ने तो इसे लॉजिक और स्पोर्टिंग सेंस के खिलाफ भी बता दिया। न सिर्फ भारत बल्कि विनेश को बाकी जगहों से भी खूब सपोर्ट मिल रहा है। लेजेंडरी रेसलर जॉर्डन ब्रोस ने तो विनेश को सिल्वर मेडल दिलाने के लिए एक सोशल मीडिया कैंपेन ही शुरू कर दिया था। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा, शायद ऐसी कहानियां ही आई ओ सी को जगाएंगी। रेसलिंग को छह से ज्यादा वेट क्लासेस की जरूरत है। वर्ल्ड क्लास विपक्षियों के सामने तीन कड़े मैच के बाद किसी भी एथलीट को गोल्ड मेडल मैच के लिए इस तरीके से तैयारी ना करनी पड़े। आज के फाइनल के लिए क्वालिफाई करने के लिए विनेश के शरीर से आखिरी ग्राम तक वजन कम करने के लिए भारतीय टीम हताश और परेशान दिखी। इस कैटेगरी की गोल्ड मेडलिस्ट अमेरिका की सारा हिलब्रांट ने भी विनेश के लिए समर्थन जाहिर किया था। गोल्ड मेडल जीतने के बाद वो बोली थी, उनके लिए पहला दिन कमाल का था। उन्होंने बेहतरीन खेल दिखाया और मुझे नहीं लगता कि उन्होंने ऐसा कुछ होने, अपना ओलंपिक्स कैंपेन ऐसे खत्म होने की कल्पना की होगी। इसलिए निश्चित तौर पर मुझे बुरा लग रहा है। वो एक कमाल की प्रतिद्वंदी हैं, बेहतरीन पहलवान और इंसान। ये बहुत बुरा है, लेकिन अंततः ये हमारे काम का हिस्सा है। तय सीमा से सौ ग्राम ज्यादा वजन के चलते डिस्क्वालीफाई होने के बाद विनेश ने इस फैसले के खिलाफ सी ए एस में अपील की थी। सी ए एस यानी court of arbitration for sport. इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।